नमस्कार, मैं हूं नंदनी, आप देख रहे हैं ThePhuljhari. Uttar Pradesh कई दृष्टियों से भारत का सबसे बड़ा राज्य है। यह जनसंख्या और राजनीतिक मामले में सबसे बड़ा बताया गया है। Uttar Pradesh में अलग अलग संस्कृतियों का संगम है और यहाँ का इतिहास भी लगभग 4000 साल पुराना है। ऐसा कहा जाता है कि आर्यों का इस राज्य पर कब्जा था, जिसका मुख्य व्यवसाय कृषि था और आर्यों को कई लड़ाई लड़ने के बाद यहाँ कब्जा था। पुरानी कथाओं में भी ये राज्य महाभारत के युद्ध का केंद्र था। इस क्षेत्र में महाभारत, रामायण सहित कई पुराणों और महाकाव्यों का रचना हुई है। चलिए बताते हैं कि Uttar Pradesh से जुड़ी कुछ दिलचस्प बातें जो शायद ही आपने कभी सुनी होगी। आइए अब आपको बताते हैं कि Uttar Pradesh का इतिहास क्या रहा है। सबसे पहला, Uttar Pradesh की भौगोलिक स्थिति। यूपी गंगा के मैदान का एक उपजाऊ भूभाग है। ये एक विशाल राज्य है जो लगभग दो लाख चालीस हजार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग का फैला हुआ है। दूसरा, Uttar Pradesh में उत्तर में हिमालय की तलहटी और दक्षिण में पर्वतमाला है। यहाँ की सीमा हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, झारखंड, बिहार, दिल्ली, हरियाणा और छत्तीसगढ़ जैसे नौ राज्यों को स्पर्श करती है। तीसरा, Uttar Pradesh में पचहत्तर जिले हैं। जो सबसे बड़ा जिला क्षेत्रफल की दृष्टि में है वो लखीमपुर खीरी है, जो लगभग सात हजार छह सौ अस्सी स्क्वायर फीट किमी पर बसा हुआ है। चौथा, भारतीय पौराणिक कथाओं में दो पवित्र नदियों का वर्णन है, जिसका नाम है गंगा और यमुना, और इसकी माला Uttar Pradesh के पूर्वी भाग में बिहार, दक्षिण में भाग में मध्य प्रदेश, पश्चिम भाग में राजस्थान, दिल्ली, हिमाचल प्रदेश और हरियाणा तथा उत्तरी भाग में उत्तरांचल और नेपाल स्पर्श होता है। पांचवा, एक अप्रैल सन उन्नीस सौ सैंतीस को Uttar Pradesh का गठन हुआ। तब से इसका नाम यूनाइटेड प्रोविंस था, लेकिन वहीं इसे राज्य का दर्जा 26 जनवरी 1950 को मिला था। छठा, Uttar Pradesh के ऐतिहासिक स्थल श्रावस्ती, सारनाथ, वाराणसी, कुशीनगर, लखनऊ, आगरा, झांसी, मेरठ, मथुरा, प्रयागराज, कानपुर और गोरखपुर माने जाते हैं। सातवां, राज्य का उच्च न्यायालय इलाहाबाद उच्च न्यायालय है। वहीं खंडपीठ न्यायालय लखनऊ में है। यहाँ विकास खंड की संख्या 822 है और 17 नगर निगम है। आठवां है, Uttar Pradesh में अब तक भारत के नौ प्रधानमंत्री मिल चुके हैं। इनमें से जवाहरलाल नेहरू, लाल बहादुर शास्त्री, चौधरी चरण सिंह, indira gandhi, राजीव गांधी, वीपी सिंह, चंद्रशेखर और अटल बिहारी वाजपेयी के नाम शामिल हैं। नौवां, Uttar Pradesh मुगल शासन के दौरान खासकर सम्राट अकबर के शासन में समृद्धि के चरम पर पहुंच गया था। समय बीतता गया और यूपी में मुगल शासन का पतन तथा अंग्रेजों का आगमन भी हुआ। दसवां, Uttar Pradesh के लोकसभा सदस्य की 80 सीटें हैं और राज्यसभा की इकतीस सीटें हैं। यहाँ विधानसभा सीटों की संख्या 403 प्लस एक है। वहीं विधान परिषद की 100 सीटें हैं।
आज के लिए बस इतना ही। आपको हमारी जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।